बड़ी खबर। राज्यपाल रमेश बैस ने 1932 खतियान आधारित विधेयक को किया वापस। झारखंड के राज्यपाल रमेश बैस ने हेमंत सरकार को बड़ा झटका दिया है। राज्यपाल रमेश बैस ने विधानसभा से पारित 1932 खतियान आधारित स्थानीय नीति विधेयक 2022 को वापस कर दिया है। इसके साथ ही राज्यपाल ने कहा है कि सरकार इस विधेयक की वैधानिकता की गंभीरतापूर्वक समीक्षा करें कि यह संविधान के अनुरूप उच्च न्यायालय के आदेशों व निर्देशों के अनुरूप हो। झारखंड के मुख्यमंत्री hemant soren ने कहा, इटकी में खुलेगा अजीम प्रेम जी मेडिकल कॉलेज। झारखंड के इटकी में Azim Premji foundation medical college और हॉस्पिटल खुलेगा। इसके अलावा अपोलो ग्रुप के साथ भी उन्होंने एक सकारात्मक बातचीत का जिक्र किया है। कहा कि Apollo hospitals Ranchi smart city में अस्पताल के साथ अपने कारोबार को विस्तार देने जा रहा है। जल्द ही यहाँ अत्याधुनिक हॉस्पिटल बनेगा। इसके लिए जमीन का आवंटन सहित सभी जरूरी प्रक्रिया पर रेड्डी ग्रुप के साथ बातचीत चल रही है। झारखंड में बनेगा एक और शानदार क्रिकेट स्टेडियम। Jamshedpur में tata स्टील और झारखंड स्टेट क्रिकेट एसोसिएशन मिलकर कीनन स्टेडियम के विकल्प में नए स्टेडियम का निर्माण करने पर विचार कर रहा है। इसको लेकर जल्द ही सोनारी दो मुहानी के पास नए स्टेडियम के निर्माण को हरी झंडी मिल सकती है। नए स्टेडियम में खिलाड़ियों के लिए इंडोर और आउटडोर प्रैक्टिस की सुविधा के अलावा रहने की भी सुविधा होगी। साथ ही इसमें स्विमिंग पूल भी बना होगा। खबर को माने तो Jamshedpur के ऐतिहासिक कीनन स्टेडियम के विस्तार की काफी दिनों से चर्चाएं चल रही हैं। आम लोगों के लिए 31 जनवरी से खुलेगा राजभवन गार्डन। राजभवन गार्डन को आम लोगों के लिए 31 जनवरी से 7 फरवरी तक खोला जा रहा है। कोई भी व्यक्ति उद्यान में प्रवेश कर मनोरम दृश्य का लुत्फ उठा सकता है। प्रवेश गेट नंबर 2 से होगा। उद्यान दिन के 10 से दोपहर 3 बजे तक खुला रहेगा। आम लोगों का प्रवेश सुबह 10 बजे से दिन के 1 बजे तक ही होगा। आम लोगों को प्रवेश करने के लिए अपना पहचान पत्र साथ रखना होगा। स्कूल कॉलेज के छात्र समूह में भी राजभवन उद्यान का दीदार कर सकेंगे। जैक बोर्ड 10वीं परीक्षा 2023 का एडमिट कार्ड हुआ जारी। झारखंड एकेडमिक काउंसिल यानी जैक ने झारखंड बोर्ड 10वीं परीक्षा 2023 का एडमिट कार्ड जारी कर दिए हैं। जैक कक्षा 10वीं के एडमिट कार्ड आधिकारिक website jac dot Jharkhand dot G O V dot I N और जैक डैश ऑनलाइन डॉट कॉम के जरिए भी डाउनलोड किए जा सकते हैं। झारखंड बोर्ड 10वीं परीक्षा 2023 का एडमिट कार्ड स्कूल लॉगिन के माध्यम से डाउनलोड करने के लिए उपलब्ध है, यानी कि छात्र इसे सीधे वेबसाइट से डाउनलोड नहीं कर सकते हैं। स्कूलों को लॉगिन आईडी और पासवर्ड का उपयोग करके बोर्ड की वेबसाइट से एडमिट कार्ड डाउनलोड करना होगा। इसके बाद विद्यालय की ओर से इसे छात्रों को प्रोवाइड किया जाएगा। झारखंड बोर्ड 10वीं परीक्षा 14 मार्च से शुरू होकर 3 अप्रैल 2023 तक चलेंगी। वहीं झारखंड बोर्ड बारहवीं परीक्षा 2023 का आयोजन 14 मार्च 2023 से 5 अप्रैल 2023 तक किया जाएगा। झारखंड में 30-31 जनवरी को न्यूनतम तापमान में होगी वृद्धि। मौसम केंद्र के अनुसार 30 से 31 जनवरी को पूरे झारखंड में बंगाल की खाड़ी की ओर से आने वाली पूर्वा हवा के वजह से न्यूनतम तापमान में 2 से 3 डिग्री सेल्सियस की वृद्धि होगी, जिसके कारण से कई जिलों के न्यूनतम तापमान में कोई खास गिरावट नहीं आने की संभावना है। वहीं उसके अगले दिन यानी 2-3 फरवरी को मध्य और दक्षिणी झारखंड में भी न्यूनतम तापमान में 3 डिग्री सेल्सियस तक की गिरावट दर्ज की जाएगी। झारखंड के सरकारी विद्यालयों में पाँच जनजातीय भाषाओं की होगी पढ़ाई। झारखंड के सरकारी प्राथमिक विद्यालयों में अब अनिवार्य रूप से जनजातीय भाषाओं की पढ़ाई कराई जाएगी। जनजातीय भाषाओं की पढ़ाई क्लास एक से तीन तक के बच्चों को कराई जाएगी। यह फंडामेंटल लिटरेसी और न्यूरोमेसी, जी हाँ न्यूमेरेसी प्रोग्राम के तहत चालू किया जाएगा। तीसरी कक्षा के बच्चे को हो मुंडारी, खड़िया, कुड़ुक और संथाली भाषा पढ़ाई जाएगी। झारखंड के सभी सरकारी विद्यालयों में पहली से तीसरी तक के छात्र छात्राओं के लिए फंडामेंटल लिटरेसी और न्यूमेरेसी कार्यक्रम चल रहा है। यह ऐसा प्रोग्राम है जिसमें गणित और भाषा की पढ़ाई पर विशेष जोर दिया जा रहा है। गणित की पढ़ाई तो आरंभिक स्तर से चल रही है, वहीं अगले साल से पाँच जनजातीय भाषाओं को इसमें जोड़ा गया है। झारखंड में तेज रफ्तार ने ली तीन युवकों की जान। झारखंड में एक बार फिर तेज रफ्तार का कहर देखने को मिला है। मालवाहक वाहन और बाइक की भीषण टक्कर में तीन युवकों की दर्दनाक मौत हो गई। वहीं इस हादसे में गंभीर रूप से घायल हुए एक अन्य युवक को हॉस्पिटल में एडमिट कराया गया है, जहां उसकी स्थिति गंभीर बनी हुई है। दरअसल गिरिडीह और देवघर जिले के बॉर्डर इलाके में पत्थलजोर के पास हुए हादसे में तीन लोगों की दर्दनाक मौत हो गई। प्रत्यक्षदर्शियों के अनुसार अगर युवकों ने हेलमेट पहना होता तो शायद उनकी जान बच जाती। झारखंड के मेडिकल कॉलेजों में होगी एक सौ इकसठ शिक्षकों की भर्ती। झारखंड में स्वास्थ्य चिकित्सा एवं परिवार कल्याण विभाग झारखंड के मेडिकल कॉलेजों में अनुबंध पर एक सौ इकसठ चिकित्सा शिक्षकों की भर्ती करेगा। इसमें से बहत्तर पद प्रोफेसर व नवासी पद एसोसिएट प्रोफेसर के शामिल हैं। इनकी नियुक्ति शहीद निर्मल महतो मेडिकल कॉलेज अस्पताल, Dhanbad MGM medical college hospital, Jamshedpur, Phulo Jhano medical college अस्पताल दुमका, मेदिनीराय मेडिकल कॉलेज अस्पताल पलामू और शेख भिखारी चिकित्सा महाविद्यालय हजारीबाग में वॉक इन इंटरव्यू के जरिए से की जाएगी।
एक फरवरी को होगा आम बजट पेश, Jharkhand के लिए विशेष पैकेज की मांग। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन एक फरवरी को आम बजट संसद में पेश करने वाली हैं। इससे पहले Jharkhand के लिए भी विशेष पैकेज की मांग की जा रही है। झारखंड मुक्ति मोर्चा कोटे के शिक्षा मंत्री एवं मद्य निषेध विभाग मंत्री जगन्नाथ महतो ने केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन को आम बजट पेश करने के लिए अग्रिम बधाई दी है और इसके साथ ही साथ उन्होंने मांग रखी है कि Jharkhand राज्य को विशेष पैकेज प्रदान करें ताकि राज्य का समुचित विकास हो सके। Jharkhand में थाने के मालखाने से हटाए जाएंगे कबाड़। Jharkhand के सभी जिलों के थानों से कबाड़ को हटाने की प्रक्रिया जल्द शुरू की जाएगी। इसके लिए पुलिस मुख्यालय के द्वारा आदेश जारी कर दिया गया है। इसको लेकर मुख्यमंत्री की ओर से पुलिस मुख्यालय को निर्देश जारी किया गया था। अब थानों के मालखाना के कबाड़ और परिसर में रखे गए जब्त वाहनों को नीलाम किया जाएगा। थानों में चोरी के जब्त और एक्सीडेंटल वाहनों की भी सूची तैयार की जाएगी। इसके लिए वाहनों की सूची तैयार करने के बाद कोर्ट की अनुमति से इन वाहनों को भी नीलाम किया जाएगा। बरसों पूर्व जब्त वाहनों की नीलामी होने से मालखाना का बोझ कम होगा और साथ ही साथ परिसर भी, जी हां, थाना परिसर भी साफ सुथरा होगा। बता दें कि Jharkhand के मुख्यमंत्री hemant soren ने हाल ही के दिनों में कई बार खुले मंच से थानों में कबाड़ को लेकर टिप्पणी की थी। Jharkhand आर्म्ड फोर्स के एक कार्यक्रम में भी मुख्यमंत्री ने ये बातें दोहराई थी, जिसके बाद पुलिस मुख्यालय की ओर से निर्देश जारी किया गया है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने आधिकारिक रूप से किया अमृत उद्यान का उद्घाटन। राष्ट्रपति भवन में स्थित मशहूर मुगल गार्डन का नाम बदलकर अमृत उद्यान किए जाने के बाद राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने आधिक जी हाँ आधिकारिक रूप से इसकी शुरुआत की है। इस दौरान राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने पूरे अमृत उद्यान का दौरा भी किया। भारत के राष्ट्रपति के आधिकारिक ट्विटर अकाउंट से द्रौपदी मुर्मू के उद्यान भ्रमण की तस्वीरें भी साझा की गई हैं। राष्ट्रपति के आधिकारिक ट्विटर अकाउंट से लोगों को अमृत उद्यान घूमने का न्योता भी दिया गया है। आम लोग 31 जनवरी से 26 मार्च तक अमृत उद्यान जाकर विभिन्न तरह के फूलों और औषधि वाले पौधों को देख सकते हैं। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने अमृत उद्यान घूमने के बीच विजिटर पास की भी जानकारी ली। बता दें कि केंद्र सरकार ने आज़ादी के अमृत महोत्सव के मद्देनज़र राष्ट्रपति भवन में स्थित मुगल गार्डन का नाम बदल दिया है। अब यह खूबसूरत बाग अमृत उद्यान के नाम से जाना जाएगा। इस तरह जी हां, हर साल की तरह इस बार भी आम लोगों के लिए इस खूबसूरत बाग के खुलने का समय आ गया है, लेकिन इस बार लोगों को इसका नाम मुगल गार्डन, जी हां, मुगल गार्डन की जगह अमृत उद्यान लिखा नजर आएगा। देश में कोरोना के सक्रिय मामलों की संख्या एक हज़ार आठ सौ बयालीस। देश भर में कोरोना के एक्टिव मामलों की संख्या एक हज़ार आठ सौ बयालीस रह गई हैं और इस महामारी से एक अन्य मरीज की मौत होने से मृतकों का आंकड़ा बढ़कर पाँच लाख तीस हज़ार सात सौ चालीस तक पहुंच गया है। केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय ने रविवार को बताया कि सुबह सात बजे तक दो सौ बीस दशमलव चार शून्य करोड़ से अधिक टीके दिए जा चुके हैं। पिछले 24 घंटे में दो लाख चौंतीस हज़ार तीन सौ चौरानबे वैक्सीन लगाए गए हैं। मंत्रालय ने बताया कि देश में कोरोना के एक्टिव मामले एक हज़ार आठ सौ बयालीस रह गए हैं और इसी अवधि में एक सौ आठ मरीज रिकवर हुए हैं, जिससे इस महामारी से निजात पाने वालों की कुल संख्या बढ़कर चार करोड़ इकतीस जी हाँ इकतालीस लाख पचास हज़ार संतावन हो गई हैं। रिकवर होने की दर अंठानवे दशमलव आठ एक प्रतिशत तक पहुंच गई है। देश में पिछले 24 घंटे में छह राज्यों में कोरोना सक्रिय मामले बढ़े हैं और शेष राज्यों तथा केंद्र शासित प्रदेशों में इनकी संख्या में कमी आई है। इकतीस जनवरी से शुरू होगा संसद का बजट सत्र। संसद का बजट सत्र 31 जनवरी से शुरू होगा। इस दिन राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू लोकसभा और राज्यसभा के संयुक्त सत्र को संबोधित करेंगी। 31 जनवरी को ही सरकार आर्थिक सर्वेक्षण पेश करेंगी। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन 1 फरवरी 2023 को वित्त वर्ष 2023-24 का केंद्रीय बजट पेश करेंगी। बजट सत्र का पहला चरण 13 फरवरी तक चलेगा, जबकि दूसरा चरण 13 मार्च से शुरू होकर 6 अप्रैल तक चलेगा। बजट सत्र के दौरान 27 बैठकें भी होंगी। पहले ऐसी अटकलें लगाई जा रही थीं कि बजट सत्र के पहले दिन राष्ट्रपति का संयुक्त अभिभाषण नए संसद भवन में होगा।